आज चारखंड चुनाओं के परिणाम आए हैं और वो चुनाओं परिणाम ये साबित करते हैं कि देश की जनता आर्थिक मन्दी से परेसान है बेरोजगारी से परेसान है महगाई से परेसान है किसान की आत्म हत्या से परेसान है अपने रोजमर्रा की जिन्दगी में जो उसको भ्रस्टाचार का सामना करना पड़ता है उससे परिशान है तो देश के सामने अब मुद्दा बेरोजगारी, महंगाई, किसान, युवा ये है इस बात को भारती जनता पार्टी को समझना चाहिए केंदर सरकार को समझना चाहिए आज अस्थानिय मुद्दों पे जनता वोट दे रही है इसी प्रकार के परिणाम हम लोगों ने महारास्टा और हरियाना में देखा बहुत उत्साहित थी भाजपा, बहुत ज़्यादा वोट आएंगे, बहुत ज़्यादा सीटे आएंगे, ऐसा वो मान रहे थे लेकिन परिणाम नहीं आए उनकी अपेच्छा के अनुरूप परिणाम नहीं आए और इसी तरीके से जारखंड में आज जो चुनाओ के नतीजे आएंगे, वो ये बता रहे हैं कि आपको अस्थानी मुद्दों पर ध्यान देना पड़ेगा आज का चुनाओ परिणाम दिल्ली के लिए भी एक अच्छा संकेत है क्योंकि दिल्ली के अंदर हमने दिल्ली की जनता के लिए बिजली, पानी, चिकिस्सा, सिक्षा, सड़क, फ्लायोबर, बुज़र्गों की तीर्थ यात्रा, महिलाओं के लिए फ़स्थ्री, बस्की सुविधा या सीसी टीवी कैमरे जैसी जो तमाम हम योजनाओ दिल्ली की जनता के हित में लेके आए हैं मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ी जीत दिल्ली की जनता भी आम आदमी पार्टी को देगी आज के चुनाओ परिणाम इस बात का साफ संकेत दे रहे हैं और ये हम लोगों के लिए एक अच्छी खबर है कि अब जनता नकली जहांसों में जूटे जुमलों में फरजी बातों में फस्तने वाली नहीं है बलकि उसकी जिन्दगी में जो बदलाव आ रहा है जो काम हम लोग कर रहे हैं दिल्ली में उसके आधार पर वोट पड़ेगा बहुत बहुत धन्यवाद आपसे